अब हम देखते हैं इसकी तीसरी विधि यानी कि बिंदु रेखा या गणितीय विधि। प्रोफेसर मार्शल ने आय की लोच को मापने की बिंदु रेखी या गणितीय विधि का प्रतिपादन किया। क्या है बिंदु रेखीय या गणितीय विधि? इस पूरी विधि और इसकी प्रक्रिया को हम एक ग्राफ के द्वारा और अधिक अच्छे से समझते हैं।
इस विधि के अनुसार एक सीधी मांग रेखा के किसी बिंदु पर मांग की कीमत लोच को मापने के लिए मांग रेखा पर स्थित उस बिंदु से मांग रेखा के नीचे की दूरी को बिंदु से मांग रेखा के ऊपर की दूरी से भाग दिया जाता है। इस प्रकार यदि भागफल एक से अधिक आए तो मांग की लोच इकाई से अधिक, और यदि भागफल एक आता है तो मांग की लोच इकाई के बराबर होगी। लेकिन यदि भागफल एक से कम आए तो मांग की लोच इकाई से कम होगी। यहाँ हम मांग की कीमत लोच ज्ञात करने के लिए इस सूत्र का प्रयोग करेंगे। मांग की कीमत लोच बराबर बिंदु से मांग रेखा के नीचे के भाग की दूरी बटे बिंदु से मांग रेखा के ऊपरी भाग की दूरी। सबसे पहले हम एक सरल मांग रेखा बनाएँगे। रेखा ओ एक्स पर हमने वस्तु की मांगी गई मात्रा को अंकित किया है। रेखा ओ वाई पर हमने उपभोग की कीमत को अंकित किया है। इन दोनों रेखाओं को जोड़ते हुए बिंदु ए और बी पर एक सरल मांग रेखा बनाई गई है। इस मांग रेखा पर P, P1, P2, P3 और P4 ये पाँच बिंदु हम अंकित कर लेंगे। ये जो ए बी मांग रेखा है इसकी दूरी तीन इंच है। इस रेखा चित्र में P2 बिंदु जो है वो ए बी मांग रेखा के ठीक मध्य में स्थित है, ये आप देख रहे हैं। मतलब हम कह सकते हैं कि P2 बिंदु पर मांग की लोच होगी, जैसे कि हमने इसके पहले इसके अर्थ में देखा था। ये मध्य का बिंदु है। इस तरह से हम यह कह सकते हैं कि elasticity equal to P two B upon P two A equal to one and half inch upon one and half inch equal to one.
अतः हम यह कह सकते हैं कि यहाँ पर मांग की कीमत लोच P2 बिंदु पर इकाई के बराबर है, इलास्टिसिटी इक्वल टू वन हम कह सकते हैं। दूसरी दशा में हम यहाँ देख रहे हैं कि जो P1 बिंदु है, P1 बिंदु पर मांग की कीमत लोच दी हुई है, elasticity equal to P1B upon P1A equal to two inch upon one inch equal to two. इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि जो बिंदु P1 है, बिंदु P1 पर बिंदु पर मांग की कीमत लोच इकाई से अधिक है। चौथी दशा में हम देख रहे हैं कि P3 बिंदु पर मांग की कीमत elasticity equal to P3B upon P3A is equal to one inch upon two inch equal to point five. इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि बिंदु जो P3 है इस पर मांग की कीमत लोच इकाई से कम है। पांचवी दशा में हम देख रहे हैं कि P4 बिंदु पर मांग की कीमत लोच क्या है, elasticity equal to P4B upon P4A is equal to zero upon three inch is equal to zero. यहाँ पर हमको क्या मिलता है कि बिंदु P4 जो है वहां पर मांग की कीमत लोच शून्य है। छठवें कंडीशन में हम देखते हैं कि P बिंदु पर मांग की कीमत लोच क्या है, elasticity equal to PB upon PA is equal to three inch upon zero is equal to infinite. यानी कि यहाँ पर जो मांग की कीमत लोच है वो अनंत है।
तो आपने देखा कि किस प्रकार एक बिंदु रेखी विधि या गणितीय विधि द्वारा मांग की आय की लोच को मापा जा सकता है। अब आइए देखते हैं कि मांग की कीमत लोच को कौन-कौन से तत्व प्रभावित करते हैं। मांग की कीमत लोच को प्रभावित करने वाला सबसे पहला तत्व है वस्तु की प्रकृति। अब हम वस्तु की प्रकृति की बात करें तो हम देखते हैं कि वस्तु की प्रकृति को तीन भागों में हम बांट सकते हैं, अनिवार्य वस्तुएं, आरामदायक वस्तुएं और विलासिता वाली वस्तुएं। अब जो वस्तुएं अनिवार्य होती हैं जैसे रोटी, कपड़ा और मकान, जीवन रक्षक वस्तुएं, दवाएं, ये ऐसी वस्तुएं होती हैं जिनकी मांग जो है वो बेलोचदार होती है, या कहें कि पूर्णतः बेलोचदार होती है।
खाना शरीर के लिए बहुत जरूरी है, कपड़ा बहुत आवश्यक है, जीवन रक्षक दवाएं बहुत आवश्यक है। अब किसी समय अगर इनकी कीमत में वृद्धि हो भी जाती है तो भी मनुष्य इनकी मांग को कम नहीं कर पाता है, क्योंकि जीवन जीने के लिए वो चीजें बहुत जरूरी होती है। इसलिए हम कह सकते हैं कि जो अनिवार्य वस्तुएं जो होती हैं उनकी मांग हमेशा बेलोचदार बनी रहती है। दूसरी अगर हम बात करें आरामदायक वस्तुओं की, तो आरामदायक वस्तुओं की जो मांग होती है वो लोचदार होती है। जब इन वस्तुओं की कीमत बढ़ जाती है तो इनकी मांग में उपभोक्ता कमी कर देता है, और जब इन वस्तुओं की कीमत घट जाती है तो उस समय उपभोक्ता इन्हें खरीद लेता है, यानी कि उनकी मांग बढ़ जाती है। ये ऐसी वस्तुएं होती है जो जिनका जो क्रम है वो अनिवार्य वस्तुओं की पूर्ति के बाद आता है, यानी कि रोटी, कपड़ा और मकान, जीवन रक्षक दवाइयाँ, इन सब की आवश्यकता की पूर्ति हो गई तो प्रत्येक मनुष्य चाहता है कि वो थोड़ा सा आरामदायक अपनी लाइफ स्टाइल को रखे, लेकिन इनकी पूर्ति वो तभी कर पाता है जब वो अपनी आवश्यक आवश्यकताओं को पूरा कर लिया हो। तो इस समय वो थोड़ा सा प्रतीक्षा कर सकता है कि वस्तु की कीमत अगर कम हो तो हम उसको खरीदें। तो यहाँ पर इसकी जो इन वस्तुओं की जो मांग होती है वो थोड़ी सी लोचदार हो जाती है। तीसरी जो इसकी प्रकृति आती है विलासिता की वस्तुएं, इनकी जो मांग होती है वो बहुत अधिक लोचदार होती है। अब विलासिता की जो वस्तुएं हैं वो हमने पहले भी देखा है कि थोड़ी कीमती वस्तुएं होती है, जैसे हम एयर कंडीशनर का प्रयोग करें या लग्जरी कारों का प्रयोग करें, बड़े घर बंगलों का प्रयोग करें, तो ये सारी चीजें विलासिता के अंतर्गत आती हैं। अब होता क्या है कि इन वस्तुओं की कीमत इतनी महंगी होती है कि कीमत अगर कम हुई किसी समय तो उपभोक्ता जल्दी से इनको खरीदना चाहता है, और अगर किसी समय इनकी कीमत बढ़ गई, अब ऑलरेडी इनकी कीमत बढ़ी हुई है, महंगी वस्तुएं हैं, और, और अधिक बढ़ गई तो पूरी तरीके से जो उपभोक्ता है इनको खरीदना नहीं चाहता है। यानी कि कीमत में वृद्धि का या कीमत में कमी का इसकी मांग पर बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ता है। इसलिए हम कह सकते हैं कि विलासिता की जो वस्तुएं हैं वो उनकी जो मांग होती है वो बहुत अधिक लोचदार होती है। अब अगर हम इसके दूसरे कारक की बात करें तो हम देखते हैं कि स्थानापन्न वस्तुओं की उपलब्धता। स्थानापन्न वस्तुओं के बारे में हमने पहले भी बहुत कुछ पढ़ा है। स्थानापन्न वस्तुओं की उपलब्धता में अगर हम देखते हैं कि किसी वस्तु की स्थानापन्न वस्तु है हमारे पास, तो उन वस्तुओं की जो मांग होती है वो अधिक लोचदार हो जाती है। जैसे हमने पहले के उदाहरण में देखा कि चाय की जगह हम कॉफी का प्रयोग कर सकते हैं, तो ठीक है, अगर चाय की कीमत में वृद्धि हो गई तो हम कॉफी खरीद के पी लेंगे, कॉफी की कीमत में वृद्धि हो गई तो हम चाय से काम चला लेंगे। तो एक दूसरे पर इनका प्रभाव पड़ता है, यानी कि इनका, इनकी जो मांग होती है बाजार में वो अधिक लोचदार होती है।
लेकिन जिन वस्तुओं के स्थानापन्न वस्तुएँ नहीं होती हैं, उनको हमको खरीदना बहुत ज़रूरी होता है। उन वस्तुओं की कीमत जो होती है वो बेलोचदार होती है। कितनी भी बढ़ जाए उनकी कीमत या कितनी भी घट जाए उनकी कीमत, उपभोक्ता उन्हीं वस्तुओं को खरीदेगा। तीसरे अगर हम इसके कारक के करें, की बात करें तो हम देखते हैं कि कुछ वस्तुएँ ऐसी होती है जो विभिन्न उपयोग वाली वस्तुएँ होती है, यानी कि हम उनका कई चीज़ों में उपयोग कर सकते हैं। जैसे लकड़ी का प्रयोग हम फर्नीचर बनाने में कर सकते हैं, घर के खिड़की दरवाजे में कर सकते हैं, जलाने के लिए उपयोग कर सकते हैं। वैसे ही बिजली का हम कई जगह उपयोग करते हैं। बिजली का प्रयोग हम अपने घर में ईंधन अपने घर के जो हमारे उपकरण है उनको चलाने के लिए करते हैं, या बिजली का प्रयोग प्लांट में भी किया जाता है, कई यूज़ हम करते हैं बिजली के। अगर हम पारिवारिक स्थिति की बात करें तो अगर हम देखते हैं कि बिजली अगर महँगी हो जाए तो हम अन्य जगह पर उसका उपयोग ना करके पहले हम कोशिश करेंगे कि हमारी जिन बहुत ज़रूरी आवश्यकताओं की पूर्ति हो रही है बिजली से, पहले हम उसकी पूर्ति कर लें, और क्योंकि बिजली महँगी है तो बाकी स्थानों पर हम उसका प्रयोग ना करें। जैसे हम पंखा चलाने या लाइट जलाने में उसका उपयोग करेंगे और जो महँगे उपकरण है जिसमें बिजली का बिल ज़्यादा आता है वहाँ पे हम उसका उपयोग करना बंद कर देंगे। तो जो ऐसी वस्तुएँ जिनके जो विभिन्न उपयोग वाली होती है, ये वस्तुएँ भी अधिक लोचदार होती है, यानी कि कीमत बढ़ने पर मांग पर इनका अच्छा खासा असर पड़ता है। अब हम बात करते हैं इसके चौथे कारक की, यानी कि वस्तु के उपभोग को स्थगित करने की संभावना। अगर कोई ऐसी वस्तु है जिसका उपभोग आप थोड़े समय के लिए रोक सकते हैं, जैसे कि घर आप बनाना चाह रहे हैं और घर बनाने के जो सामान है वो अचानक से काफ़ी महँगे हो जाएँ, तो बहुत अगर ज़रूरी नहीं है तो आप उसको स्थगित कर सकते हैं, थोड़े समय के लिए रोक सकते हैं। इस कंडीशन में क्या होता है, जब आप अपनी इन आवश्यकताओं को रोक देते हैं तो हम कह सकते हैं कि इनकी मांग जो है वो लोचदार होती है, यानी कि कीमत बढ़ी तो आपने रोक दिया, नहीं खरीदा, उस वस्तु को आपने नहीं खरीदा, यानी कि उसकी मांग लोचदार है। लेकिन कुछ वस्तुएँ ऐसी होती हैं जिनका प्रयोग आप स्थगित नहीं कर सकते, जैसे हमने बात की अनिवार्य आवश्यकताओं की, जीवन रक्षक आवश्यकताओं की, इनकी कीमत अगर बढ़ भी जाती है तो इनके उपयोग को आप स्थगित नहीं कर सकते, रोक नहीं सकते, उस समय आपको इसके प्रयोग की जरूरत पड़ती ही पड़ती है। तो इन वस्तुओं की जो मांग होती है वो पूर्णतः हम कह सकते हैं कि बेलोचदार होती है, कीमत का इन वस्तुओं पर बहुत ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ता है। अब अगर हम बात करें इसके पांचवें कारक की, तो हम देखते हैं कि अपनी आय का छोटा-छोटा हिस्सा हम कई चीज़ों पर व्यय करते हैं। एक परिवार की कुल आय कई हिस्सों में बटी रहती है, जैसे हम 10% हिस्सा अपने मनोरंजन पर व्यय करते हैं, 20% हिस्सा बच्चों की शिक्षा पर व्यय करते हैं, 20% हिस्सा भोजन व्यवस्था पर व्यय करते हैं। ऐसे ही अलग-अलग टुकड़ों में हमारे आय का जो प्रतिशत है वो बटा हुआ होता है।
अब जिन चीज़ों पर हम बहुत कम व्यय करते हैं, बहुत थोड़ा सा व्यय करते हैं, जैसे माचिस है, नमक है और ऐसे बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें हैं, पाँच दस रुपया अगर हम कभी किसी मनोरंजन पर किसी चीज़ के लिए व्यय करते हैं तो ये पूरी आय का इतना छोटा सा भाग है कि इसकी कीमत अगर बढ़ भी जाती है तो हमको बहुत ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ता। तो ऐसी वस्तुएँ जिन पर हम अपनी आय का एक बहुत छोटा हिस्सा व्यय करते हैं, उनकी जो मांग होती है वो हमेशा बेलोचदार बनी रहती है, कीमत का बहुत ज़्यादा प्रभाव उस पर नहीं पड़ता है। वैसे ही हम इसके अगले प्रभाव, अगले कारक की अगर हम बात करें तो हम देखते हैं कि उपभोक्ता की आर्थिक स्थिति। अब आर्थिक स्थिति के आधार पर हम अगर सिर्फ दो भागों में बांटें तो हम कह सकते हैं कि जो धनी वर्ग के लोग हैं उन पर किसी भी वस्तु की कीमत के बढ़ने या घटने पर बहुत ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ता। किसी भी वस्तु को जो वो बड़ी कीमत पर जितना खरीदते थे, घटी कीमत पर भी उतना ही खरीदते हैं, या कई बार वो कीमत में क्या वृद्धि हुई है या क्या कमी हुई है इस बात को जानना भी नहीं चाहते। तो जिन वस्तुओं का प्रयोग धनी वर्ग कर रहा है उन वस्तुओं की जो कीमतें, जो मांग होती है वो ज़्यादातर बेलोचदार ही बनी रहती हैं। लेकिन ऐसी वस्तुएँ जिनका प्रयोग एक साधारण आय वाला व्यक्ति करता है, गरीब वर्ग का व्यक्ति करता है, तो उनके लिए वो जिन वस्तु का प्रयोग करता है उसकी मांग जो है वो काफ़ी लोचदार बनी रहती है। यानी कि वो प्रतीक्षा करता है कि कीमत घटे तो मैं उसको खरीदूं, या कीमत बहुत ज़्यादा बढ़ गई है तो मैं कुछ समय के लिए उसका उपयोग जो है वो स्थगित कर दूं। तो किसी वस्तु, किसी वर्ग की आय का, उसकी आर्थिक स्थिति का भी वस्तु की मांग पर अच्छा खासा असर पड़ता है। अब अगर हम इसके सातवें प्रभाव की बात करें तो हम देखते हैं उपभोक्ता की आदत। आदतें कुछ ऐसी होती है जो एक इंसान को अपने चंगुल में जकड़ के रखती है। जैसे मादक वस्तु के प्रयोग की अगर आदत है तो कितनी भी उसकी कीमत बढ़ जाए फिर भी उपभोक्ता उसको खरीदता है। साधारण जीवन में अगर हम देखते हैं तो चाय या कॉफ़ी की अगर आदत है तो हम ये नहीं देखते कि चाय पत्ती की कीमत या शक्कर की कीमत कितनी बढ़ी है कितनी घटी, क्योंकि हमको चाय पीने की आदत है तो हम बढ़ी हुई कीमत पर भी चाय पत्ती या शक्कर या बाहर से अगर हम खरीद रहे हैं तो चाय खरीद के पियेंगे ही पियेंगे। तो आदत पे भी डिपेंड करता है कि किसी वस्तु की मांग लोचदार बनती है या बेलोचदार। लेकिन जिन वस्तुओं को प्रयोग करने की हमको आदत नहीं है, यानी कि हम आदतन उसका उपभोग नहीं करते, परिस्थिति के अनुसार उसका उपभोग हम करते हैं, तो उन वस्तुओं की मांग जो होती है वो लोचदार बनी रहती है। लोचदार बनी रहती है मतलब कीमत का उसकी मांग पर अच्छा खासा, खासा प्रभाव पड़ता है। तो इस पूरे अध्याय में हमने देखा कि किस प्रकार वस्तु की कीमत किसी उपभोक्ता की आय किसी भी वस्तु के मांग को प्रभावित करती है। अब तक हम सिर्फ ये देख रहे थे कि किसी वस्तु की कीमत किसी उपभोक्ता द्वारा खरीदे गए किसी सामान के मांग को किस प्रकार प्रभावित करती है। लेकिन यहाँ हमने देखा कि कितना प्रभावित करती है। कभी प्रतिशत के आधार पर हमने कैलकुलेशन किया, कभी अनुपात के आधार पर हमने कैलकुलेशन किया। तो कई सारणी और ग्राफों द्वारा हम यहाँ पर बहुत अच्छी तरीके से समझ चुके हैं कि कीमत का किसी वस्तु की मांग पर या उपभोक्ता की आय का किसी वस्तु की मांग पर कितना प्रभाव पड़ता है।